देखिए, जो सारे संगठन इसको करवा रहे हैं मिलकर, उसका मुख्य कारण यही है कि जो देश की आवाम है, जहाँ तक मुद्दे नहीं पहुँच पाते, जहाँ राजनीतिक पार्टियों की, सत्ताधारी पार्टियों की बुरी नीतियाँ भी अच्छे तरीके से बता करके मीडिया प्रचारित करता है, आम जन तक पहुंचाता है, यहाँ तक कि रिक्शा चलाने वाले, सब्जी चलाने वाले, ठेला चलाने वाले तक भी देश की जो बर्बाद करने वाली नीतियाँ हैं उनको आबाद करने वाला बता करके प्रचारित किया जाता है। अभी मैं यहाँ आ रही थी तो रिक्शा किया था, तो रिक्शे वाला कह रहा था कि देश को, युवाओं को आप किताबें लेने जा रही हैं, युवाओं को जो है नौकरी मिल रही है, रोजगार मिल रहा है और सबको मिल रहा है, आप खूब पढ़िए, आप खूब पढ़िए, आगे बढ़िए, और सरकार नौकरियां दे रही है। तो मेरी समझ में ये नहीं आता कि देश की जो आम जनता है, जिसको वो चैनल्स के माध्यम से बरगलाते हैं और झूठ तरीके से बताते हैं, वो वही सच मान लेती है जिस झूठ को वो सच बता करके लोगों तक पहुंचाते हैं। क्योंकि उसके पास ना इतना समय है कि देश की अंदर जो छीना झपटी की जा रही है या देश की सरकारी संपत्तियां बेची जा रही हैं, देश की आम जनता के साथ धोखाधड़ी की जा रही है, उसके बारे में बारीकी से पढ़ सके या समझ सके। इस कारण से वही चीज़ें वो सच मान बैठे हैं जिनको सरकार चैनल्स के माध्यम से लोगों तक पहुंचा रही है। तो ये जो कार्यक्रम है ये उन सच्चाइयों को उजागर करने के लिए मुख्य रूप से आयोजित किया गया है, जिसमें बहुत सारे लोगों की ऊर्जा, समय और धन लग रहा है। देश के वो समस्त जागरूक नागरिक इस कार्यक्रम में शामिल होकर के इस कार्यक्रम को लोगों तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं कि आपके असली मुद्दे ये हैं जिनसे आपके बच्चों को स्वास्थ्य, आपके परिवार को स्वास्थ्य और आपके युवाओं को रोजगार मिलेगा। जहां आपको महंगाई जिस तरह से आपसे लूटी जा रही है, उस तरह से आपको सरकार आपकी सुविधाओं के लिए कोई काम नहीं कर रही है। टैक्स पेयर आप देश का प्रत्येक नागरिक है, लेकिन टैक्स की चोरी करने वाले देश के दो तीन लोग हैं जो लूट करके देश को विदेशों में जाकर शिफ्ट हो जाते हैं। तो वो सारी चीज़ें देश की जनता को बताने की ज़रूरत है, जिसमें ये कार्यक्रम बहुत बड़े लेवल पर आ, समाज में सहयोगी व उपयोगी आ, आ, माना जाएगा, मुझे ऐसा लगता है जिस तरह से अभी तैयारियां चल रही हैं। लगभग इस कार्यक्रम में जो अभी अभी तक हमारा कनेक्शन हुआ है, हमारा कम्युनिकेशन अभी तक लगभग सत्रह से अट्ठारह राज्यों में हमारा कम्युनिकेशन चल रहा है और बाकी राज्यों में अभी समय है हमारे पास लगभग बारह तेरह दिन का। उन संगठनों से हमारी वार्तालाप चल रही है, वो चैनल ढूंढे जा रहे हैं कि उनसे बात कैसे की जाए और उनको इनवाइट किया जा रहा है। जहाँ जहाँ भी हमने एकजुट होकर के इन नीतियों के खिलाफ और, और समाज के मुद्दों की आवाज़ उठाने की बात रखी है, हर वो संगठन इसके लिए तैयार है जो समाज का, देश का भला चाहता है। कि सोमेंद्र जी इस पर आगे मेरे साथी बात करेंगे, अगले मुद्दे वो बताएंगे। जी सोमेंद्र जी।
तो आ, साथियों, जैसे कि आप लोग जानते हैं, और सबसे पहले तो आप सभी मीडिया भाइयों का, कर्मियों का आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आपसे और सच में आपको समय समय पर बहुजनों की आवाज़ अगर कोई उठाता है तो वो बहुजन समाज का ये socialmedia पे सोशल प्लेटफॉर्म होता है, तो इसलिए आप लोगों का बहुत बहुत आभार और उम्मीद है कि हमारी आवाज़ भी आप जन जन तक पहुंचाएंगे। साथियों, ये जो जातिगत जनगणना है, आपने अभी देखा है E W S E W S जिसके लिए कभी मांग नहीं हुई, जिसके लिए कोई जो पक्ष है वो कभी रास्ते पर नहीं आया, बल्कि उन्होंने आरक्षण का विरोध किया। लेकिन फिर भी इसकी स्क्रिप्ट लिखी जाती है रातों रात, दूसरे दिन संसद में इस स्क्रिप्ट को पास भी कर दिया जाता है।
हम्म
फिर आप लोगों ने देखा कि ये इस देश का बहुजन समाज सुप्रीम कोर्ट जाता है और सुप्रीम कोर्ट में क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट में इसकी आ, वो हेयरिंग चलती है और हेयरिंग चलने के बाद कई दिनों के बाद में पांच जजों की बेंच उसे निर्धारित करती है कि इस देश में दस परसेंट आरक्षण एक कौम को दिया जाएगा, जिसे हम लोग ब्राह्मण या फिर जो सवर्ण कहते हैं, इस कौम को दिया जाएगा।
सवन <clears throat>
तो प्रश्न ये है, क्या इस देश के ओबीसी की इस देश में भागीदारी नहीं है? क्या इस देश में मंडल कमीशन जिस समय वीपी सिंह ने लागू किया और वीपी सिंह ने लागू करने के बाद में आज भी जिसकी जिसकी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, इस पर मान्यवर कांशीराम ने नारा दिया था, तो क्या वो भागीदारी या फिर आर्टिकल तीन सौ चालीस, आर्टिकल तीन सौ चालीस संविधान में लागू है, तो आर्टिकल तीन सौ चालीस क्या ओबीसी को मिल रहा है? तो कहीं ना कहीं ओबीसी के हक अधिकारों को एक पक्ष खा रहा है, जिसे हम सवर्ण कहा कह सकते हैं। दूसरा, बैलेट पेपर से ही चुनाव, जैसे कि आप हम दिल्ली में या फिर हम जहां पर भी जाते हैं सभी लोग त्रस्त हैं मोदी को, मोदी जहां से मोदी का नाम आया तो पता नहीं बहुत ससम्मान के साथ मोदी जी के लिए गालियां निकलती है। रियलिटी है, ये सच्चाई है, क्योंकि जो नीचे तबके का जो समाज है या जो बहुजन समाज, नीचे तबके में कौन है, बहुजन समाज ही है, तो उनकी जो रोजी रोटी से लेके हर चीज में हाहाकार मचा हुआ है। तो फिर ऐसे चीज में देखिए, जो स, आ, चाहे amitshah जी बोलिए या फिर जो भी लोग अगर बोल रहे हैं कि हम लोग डेफिनेटली इस इतने इतने मतों से इतने इतने सीटों से हम लोग जीत रहे हैं, तो क्या वाकई में इन लोगों के पास वो कोई जो उनके शंकर भगवान की तीसरी आंख है कि वो बहुत सारी चीजें जान जाते हैं, या भविष्य ऐसे कोई उनके पास पंडा पुजारी बैठे हुए कि जो बता देते हैं कि बाबा तुम बस जीतने ही वाले हो। तो कहीं ना कहीं हम सबको मालूम है, क्योंकि ई वी एम पर अभी हिमाचल में आपने देखा है कि हिमाचल में आ, कुछ ऑफिसर्स को सस्पेंड कर दिया गया। तो सस्पेंड क्यों कर दिया गया? क्योंकि वहाँ एक ई वी एम मशीन private गाड़ियों में मिली। तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं ई वी एम पे और आए दिन कहीं ना कहीं चुनाव में ये सारी धांधली होती है। तो इसलिए हम चाहते कि वोट हमारा है तो हम डिसाइडेड करें कि हम वोट बैलेट से करें या फिर ई वी एम से करें। तो मुझे लगता है कि ये चुनाव बैलेट पेपर से होना चाहिए और इसकी मांग समय समय पे उठते आ रही है। तो फिर भी इसके बाद भी चुनाव आयोग आ, इस बात पर आ, वो अपना ध्यान केंद्रित नहीं करता। आ, दूसरी बात और भी हमारे मुद्दे हैं, ठेकेदारी में बहुसंख्यक को के हिस्सेदारी मिले। यानी आप देखिए इस देश में आरक्षण खत्म किया जा रहा है और आरक्षण खत्म कर रहा किया जा रहा है मीन्स सरकारी संस्थानों को बेचा जा रहा है और सरकारी संस्थानों को बेचकर निजीकरण लाया जा रहा है। तो निजीकरण में कौन जाएगा? वहाँ का सी एम डी कौन होगा, वहाँ का जी एम कौन होगा, वहाँ का मैनेजर कौन होगा, वहाँ का सी ई ओ कौन होगा? तो सोचिए, तो हमारे लोग तो सिर्फ सौ दो सौ रुपए की रोजी में काम करेंगे, इसलिए हमें ठेकेदारी में बहुसंख्यक की हिस्सेदारी भी चाहिए। और तीसरा है कि उच्च न्यायपालिका में बहुसंख्यकों की हिस्सेदारी, जैसे कॉलेज, तो आपने देखा होगा कि जजों की नियुक्ति सिर्फ जज ही करता है, और जज कौन है? पूरे जज इस सुप्रीम कोर्ट में सवर्ण समाज के हैं, जिन्होंने ई डब्ल्यू एस के लिए उसके संबंधित यानी उन्होंने दस परसेंट का वो जो पचास परसेंट का दायरा था उसको तोड़कर साठ परसेंट पे आ गया।
हम्म।
तो आप सोचिए कि <clears throat> वो जो न्यायपालिका में, तो क्या आपको लगता है कि इस बहुजन समाज को एक जाति विशेष न्याय दे पाएगा? इसलिए उच्च न्यायपालिका में बहुजनों की हिस्सेदारी होनी चाहिए, सुनिश्चित होनी चाहिए। और आ, फिर आता है ग्रुप ए बी नौकरी में इंटरव्यू समाप्त हो, क्योंकि आपने देखा होगा कि ये जो ग्रुप ए और बी की इंटरव्यू, यहाँ पर बहुत सारी तकलीफें हैं लोगों के पीछे। यहाँ पर आपको मेडिकल भी देना है, आपको आ, क्या बोलते हैं उसको एग्जाम्स भी देना है, बहुत सारी चीज़ें आ रही है।
करेक्ट।
तो मुझे लगता है कि ये भी नौकरियों की जो यह है इंटरव्यू खत्म होना चाहिए, क्योंकि इसमें हमारे बहुजन समाज के ही लोग जाते हैं। <clears throat> और फसलों की एम एस पी लागत मूल्य और महंगाई जोड़कर तय की जाए। आपने देखा है कि किसान आंदोलन बहुत ही ये हुआ और किसान कई लोग शहादत भी हुई उस आंदोलन में। और जैसे ये काफ़ी लगे थे निर्देश जी बच्चों को पढ़ाने में बहुत सारी चीज़ें, तो इतने लोग शहादत होने के बाद भी इस देश की गूंगी बहरी सरकार आज तक उन्होंने आंदोलन पीछे लेने के लिए मान तो लिया, लेकिन क्या इस देश में एम एस पी अभी भी वो लागू या फिर एम एस पी के आधार पे उनका जो किसानों का कर मूल्य है, उनकी फसल का कर मूल्य वो उनको मिल रहा है। इसलिए ये आ, इस आंदोलन में ये भी मुद्दा है। ऐसे अनेकों मुद्दे हैं बहुजनों के। वैसे देखा जाए तो पाँव के नाखून से सर के बाल तक हमारे मुद्दे हैं, लेकिन यह व्यवस्था परिवर्तन करने के लिए सबसे पहली बात तो हमें गूंगी बहरी सरकार को सूचित करने के लिए ये आ, पहली बार ऐसा कुछ हो रहा है कि ओबीसी की लड़ाई लड़ने के लिए शेड्यूल कास्ट जा रहा है, शेड्यूल ट्राइब आ रहा है, और शेड्यूल ट्राइब की लड़ाई लड़ने के लिए शेड्यूल कास्ट जा रहा है, ओबीसी जा रहा है। यानी जो ये कमरे के तीन, यानी एक घर के तीन कमरे हैं जिसे हम S C S T O B C कहते हैं, ये आज एक मंच पर आ रहा है और रामलीला मैदान से ये आगाज छह तारीख को किया जा रहा है। और खासकर छह दिसंबर क्यों? छह दिसंबर है वो इसलिए क्योंकि डॉक्टर बाबा साहब के पार्थिव शरीर को दिल्ली के अंदर जगह नहीं दी गई थी। जब अलीपुर रोड में बाबा साहब का वहां पर ही निर्वाण हुआ तो वहां पर बाबा साहब के पार्थिव शरीर के लिए जगह नहीं थी, उन्होंने महाराष्ट्र भेजा है ना, बाबा साहब को महाराष्ट्र तक सीमित करने की कोशिश की इन्होंने। अगर बाबा साहब का आ, समाधि अगर दिल्ली में होती तो हमें लगता है कि दिल्ली का और भी कुछ अलग नक्शा होता। जी बिल्कुल बिल्कुल। अभी हम लोगों ने कुछ एम एल ए से बात की, कुछ सांसद हैं। आ, हम चाहते हैं कि जो S C S T O B C समाज से चुनकर लोग गए, आरक्षण के भरोसे जो लोग गए, तो वो लोग अपने बातें, अपने समाज की बातें उठाएं, अपने समाज के मुद्दों को उठाएं, इस मुद्दे को उठाएं कि जाति जाति जनगणना होनी चाहिए। अगर हमें लगता है कि अगर वो नहीं उठा रहे ये बात, तो इसका मतलब यही है कि उन पार्टियों के ये लोग पिट्टू लोग हैं, चमचे लोग जिसे कहा जाता है, तो ये माना जाएगा। तो हम लोग इन लोगों के कांटेक्ट में हैं और काफ़ी लोगों का हमें समर्थन भी मिला है। बसपा के कुछ सांसद हैं, जे डी यू के हैं, आपका <clears throat> ये congress के भी कुछ है। तो इस प्रकार से कुछ कुछ आ, आ, लोगों का समर्थन आ रहा है, मिल रहा है, हम लोग कांटेक्ट में हैं। देखिए फिलहाल तो हम लोगों की नीतीश जिस जैसे बात चल रही है, आ, शायद वो आ सकते हैं। और आ, hemantsoren सर से भी बात हुई है, स्टालिन जी से भी हम लोगों ने वहाँ पर आ, ये भेजा है। तो करीब करीब आ, आपके छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी, वहाँ पर भी हम लोगों की बातें चल रही है। तो जैसे जैसे इन लोगों की हम लोगों को आ, हाँ में आ, वो आता है, हामी आती है, वैसे वैसे हम आपको सबको बताएंगे।
इस कार्यक्रम के मुद्दे सभी लोगों ने आ, सुन लिए। ये कार्यक्रम आ, उन सभी गरीब, मजलूम, एस सी, ओ बी सी, आदिवासी महिलाओं समस्त देश के युवाओं सभी को संबोधित करते हुए इन सब मुद्दों को शामिल किया गया है कि उन सबकी लड़ाई जो लाइन में सबसे पीछे खड़े हुए लोग हैं, जो दिल्ली तक नहीं आ सकते हैं, ऐसे संगठन जिन्होंने स्टेट लेवल पर संगठन बना रखे हैं, शहर लेवल पर बना रखे हैं, ब्लॉक लेवल पर, तहसील लेवल पर और गांव लेवल पर, वो वहाँ अपनी बात रखते हैं जो सरकारों तक नहीं पहुँच पाती हैं। तो ऐसे सभी समस्त संगठनों के लिए हमने दिल्ली पर ये बड़ा मंच बनाया है। अपने मुद्दे और अपनी समस्याएं और अपने संगठन के साथ आप इस कार्यक्रम में उपस्थित हों और अपनी बात रखें, क्योंकि आप जितना भी ये बड़ा कार्यक्रम है उस स्तर पर जितनी बड़ी ताकत आप लगाएंगे सरकार के कानों तक जाएगी, क्योंकि उसी समय संविधान के तहत जो आपके देश की सबसे बड़ी पंचायत होती है जिसको कहते हैं संसद, संसद का शीतकालीन सत्र उस समय जारी रहेगा और उसी समय बहुजन समाज की संसद भी हम लोगों ने ये दो दिन की लगाई है, जिसमें तीसरे दिन भी अगर लोग रुके तो हम लोग भूख हड़ताल करेंगे। आ देखिए, भूख हड़ताल का मुख्य उद्देश्य ये है कि अगर हमारी आ, मांगे सरकार मांगती है, अगर मानती है, तो देश के अंदर जितने भी लोग हैं वो उन आ, मांगों के साथ, जैसे हमने अभी इसमें लगभग तीस से बत्तीस मुद्दे रखे हैं, तीस बत्तीस में से अगर सरकार इसमें दस मुद्दे या पंद्रह मुद्दे भी अगर मानती है तो देश के अंदर बहुत बड़ा परिवर्तन आएगा और देश की उस आवाम को लाभ पहुंचेगा जो सरकार की नीतियों के, गलत नीतियों के चलते बहुत ज़्यादा पीछे चली गई है या दब गई है। तो उस जनता को बुलाने के लिए कार्यक्रम को रखा गया है। दूसरा, सरकार इस बात को मानेगी ही क्यों? क्योंकि उसी समय पर जो शीतकालीन सत्र जारी रहेगा उस समय सरकार पर आम जनता इकट्ठी होकर के दबाव बनाएगी कि आप जितने भी सांसद बैठते हैं ये जनता के लिए कानून बनाते हैं, ना कि आप अपने निजी स्वार्थ के लिए या निजी के लिए कानून बनाते। तो जनता के लिए कानून बन रहा है और जनता ऐसे कानून चाहती है, क्योंकि जनता से तो देश है। जब जनता कह रही है कि हमें ये कानून चाहिए और ये इससे हमारा भला और देश का भला हो, होगा, तो फिर जनता के मुद्दों को मानने से सांसदों को और संसद को क्या ऐतराज है? वो तो मानने चाहिए और उनको लागू भी करना चाहिए और बनाना भी चाहिए। तो इस तरह के जितने भी मुद्दे, इनमें से जितने भी मुद्दे जो भी सांसद उठा सकते हैं संसद में, उनका स्वागत है। इन मुद्दों के साथ अपने अपने क्षेत्र के लोगों के लिए और इस देश के लिए संसद में इन मुद्दों को उठाएं, ताकि ये समाज और ये देश आपके कर्तव्यों को पहचान सके कि हाँ, वास्तव में आपने अपने कर्तव्य निभाए हैं, क्योंकि आप इसी काम के लिए वहाँ जाते हैं। और और आप सभी से मेरी अपील है, गुजारिश है, हम सभी उन समस्त तमाम संगठनों की ओर से जो इस कार्यक्रम के लिए पूरी ताकत लगा रहे हैं कि आप सभी लोग पहुंचिए।
और रहने खाने पीने
इन दो से तीन दिन के लिए हमने रहने की, खाने की, रजाई गद्दे ओढ़ने की, यहाँ तक कि वॉशरूम वगैरह की, पानी की, हर चीज़ की व्यवस्था की गई है। सारी महिलाएं इसमें पहुँचें, युवा इसमें पहुँचें, क्योंकि युवा कई बार ये सोचते हैं कि मैं तो पढ़ रहा हूँ, मुझे क्या मतलब, लेकिन आपने अगर एजुकेशन ले ली और आपके पास रोज़गार नहीं है तो आपकी वो शिक्षा ही आपके लिए कलंक बन जाएगी। क्योंकि शिक्षित होने के बाद आप मजदूरी करते हुए बहुत देख और भी कुरूप लगोगे और आपके आत्मसम्मान को भी ठेस पहुंचेगी कि यार मेरे माँ बाप ने पैसा पैसा जोड़कर मुझे शिक्षित किया और आज मैं फिर मजदूरी पर आ गया। तो इसलिए देश के समस्त युवा इस कार्यक्रम में पहुँचे। आप लोगों से फिर से मेरी अपील है कि इस कार्यक्रम को सफल बनाइए। ये आप लोगों के लिए आयोजित किया गया है। धन्यवाद। जय भीम, जय संविधान।